दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 19 मार्च की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। आज का हमारा रिवीजन क्वेश्चन है, अंग्रेजी भाषा के लिए साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2023 किसे मिला है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को, और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। तमिलिसाई सुंदरराजन ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया, वह किस राज्य की राज्यपाल थी? अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पहले से पता होगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। तो पहले क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों तेलंगाना की, यानी कि B is the right answer. दूसरा क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने किस राज्य में जनजातीय संस्कृति और विरासत के संरक्षण और संवर्धन केंद्र की आधारशिला रखी? तो दूसरे क्वेश्चन का दोस्तों सही उत्तर रहेगा झारखंड की, यानी कि B is the right answer. Question number three है, महिला प्रीमियर लीग के दूसरे सीजन का टाइटल किस टीम ने जीता? दोस्तों तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने, यानी कि राइट आंसर ए हो जाएगा तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर है, माजुली मास्क जिसे हाल ही में जीआई टैग मिला है, निम्न में से किस राज्य से संबंधित है? क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर रहेगा असम, यानी कि D is the right answer. Question number five है, हाल ही में किसे अखिल भारतीय शतरंज महासंघ के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? क्वेश्चन नंबर फाइव का सही उत्तर रहेगा नितिन नारंग, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF को जरूर ले लीजिए। मात्र एक सौ सत्तर रुपये की PDF है और इसमें आपको सारे सब्जेक्ट मिल जाते हैं, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह मिलेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF को डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं।
छठा क्वेश्चन है, हाल ही में दक्षिण भारत के किस राज्य में एक नई बीमारी लाइम डिजीज का पहला मामला सामने आया है? तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही उत्तर क्या रहेगा? दोस्तों केरल यहाँ पर राइट आंसर रहेगा, यानी कि A is the right answer. Question number सात है, हाल ही में किस राज्य में मिशन पाम ऑयल के तहत पहली ऑयल पाम प्रोसेसिंग मिल का उद्घाटन किया गया है? क्वेश्चन नंबर सात का सही उत्तर रहेगा अरुणाचल प्रदेश, यानी कि C is the right answer. Question number आठ है, हाल ही में आरबीआई ने किस बैंक पर 29.55 लाख रुपए का जुर्माना लगाया है? तो आठवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बंधन बैंक पर, यानी कि ए सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, हाल ही में भारत के पहले इंडोर एथलेटिक्स और जलीय केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही उत्तर रहेगा भुवनेश्वर में, यानी कि B is the right answer. Question number दस है, हाल ही में किसने टिकटॉक पर प्रतिबंध लगाने के लिए विधेयक पारित किया है? सेशन आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए और अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में शेयर करना। आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं, सुबह साढ़े छः बजे Daily Current Affairs की वीडियो आती है, आप इसको जरूर देख लिया करें। दसवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों अमेरिका, यानी कि C is the right answer. Question number ग्यारह है, हाल ही में भारत इट, इटली सैन्य सहयोग समूह की बैठक का बारहवां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया है? ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा नई दिल्ली, यानी कि A is the right answer. Question number बारह है, हाल ही में भारत की नुमालीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड ने किस देश में अपने पहले अंतर्राष्ट्रीय कार्यालय का उद्घाटन किया है? क्वेश्चन नंबर बारह का दोस्तों सही उत्तर रहेगा बांग्लादेश, यानी कि C is the right answer. Question number thirteen है, हाल ही में स्टार्टअप महाकुंभ कहाँ शुरू होगा? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही उत्तर रहेगा नई दिल्ली, यानी कि B is the right answer.
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, हाल ही में द्विपक्षीय संबंधों को बढ़ावा देने के लिए किस देश के विदेश मंत्री सर्गेई एलिनिक भारत पहुंचे हैं? बेलारूस के दोस्तों, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, हाल ही में वित्तीय वर्ष 2025 के लिए फिच रेटिंग्स ने भारत की विकास दर का अनुमान कितना किया है? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सही उत्तर रहेगा सेवन परसेंट का दोस्तों, यानी कि B is the right answer. Question number sixteen है, हाल ही में कौन सा देश मरने में सहायता को वैध बनाएगा? सोलहवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा फ्रांस, यानी कि बी करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, निर्वाचन आयोग ने किसे राष्ट्रीय दिव्यांग आइकॉन घोषित किया है? सत्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? शीतल देवी, यानी कि C is the right answer. Question number eighteen है, हाल ही में किस देश में ज्वालामुखी विस्फोट के बाद आपातकाल की घोषणा की गई है? अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा आइसलैंड, यानी कि C is the right answer. Question number उन्नीस है, मार्च 2024 में किसने मुंबई में I S T यानी कि इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के प्रसार के लिए राष्ट्रीय समय प्रोटोकॉल का उद्घाटन किया है? उन्नीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा पीयूष गोयल जी ने, यानी कि C is the right answer. बीसवां क्वेश्चन है, ग्रीन क्लाइमेट फंड ने किसके आवाना सस्टेनेबिलिटी फंड को मंजूरी दी है? तो सही उत्तर रहेगा दोस्तों सिडबी के, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, अब ये तो थे हमारे 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स। अब बात कर लेते हैं आज के होमवर्क के बारे में। आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ विश्व आध्यात्मिक महोत्सव का आयोजन किया गया है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। जो इसका सही उत्तर रहेगा दोस्तों वो मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, आंसू का पीएच कितना होता है? इसके लिए पाँच सेकंड का समय मिलता है, जल्दी से आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए।
प्यारे दोस्तों, आंसू का पीएच कितना होता है? तो राइट आंसर इज 7.4, यानी कि C is the right answer. यह आपको याद रखना है। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग डेली हमारी वीडियो देखते होंगे तो कल के होमवर्क का क्वेश्चन हमारा ये था कि हाल ही में भारत सरकार ने किस बैंक के साथ 181 मिलियन डॉलर का ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं? तो राइट आंसर एडीबी रहेगा, एशियन डेवलपमेंट बैंक। तो ये भी आपका कल का होमवर्क का क्वेश्चन था। Only top study app download नहीं किया तो Download कर लीजिए और 5 स्टार की रेटिंग भी जरूर करिएगा। और किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए आप हमारी मास्टर PDF ले सकते हैं मात्र एक सौ सत्तर रुपये में, जिसमें सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए पूरा कंप्लीट सिलेबस के साथ। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह मिलेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF को डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। सेशन अगर आपको पसंद आया है तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।